नमस्कार दोस्तों, एक ओर जहां आज इंद्रदेव राजस्थान पे मेहरबान है, तो दूसरी ओर भारतीय महिला टीम पर भी जो है आज उनका लक और उनकी मेहनत दोनों मेहरबान रही और न केवल हमको ओलंपिक में हेट्रिक लगाने वाली पहली भारतीय महिला मिली, बल्कि उसके साथ साथ भारत की ओलंपिक के hockey महिला क्वार्टर फाइनल में पहुंचने की उम्मीदें भी बरकरार रही। तो आइए चलते हैं, बात करते हैं इस मुद्दे पर। तो भारतीय महिला hockey टीम की खिलाड़ी vandana kataria जो है, उन्होंने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ शानदार प्रदर्शन करते हुए इतिहास रच दिया है। वंदना ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेलते हुए लगातार तीन गोल दागे और दक्षिण अफ्रीका टीम के खिलाफ जीत में अपनी मुख्य भूमिका निभाई। इसी के साथ वंदना ओलंपिक इतिहास में hockey में हेट्रिक लगाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं। उन्नीस सौ चौरासी के बाद किसी भी भारतीय, चाहे वो महिला हो या पुरुष, उसने ओलंपिक hockey में हेट्रिक नहीं लगाई थी और ये रिकॉर्ड अब vandana kataria के नाम हो चुका है। अगर बात करें पहले की, तो इससे पूर्व में उन्नीस सौ चौरासी में खेले गए ओलंपिक में पुरुष hockey खिलाड़ी विनीत शर्मा ने गोल की हेट्रिक लगाई थी। मलेशिया के खिलाफ खेले गए मैच में उन्होंने ये उपलब्धि हासिल की और भारत ने इस मुकाबले को तीन एक से जीता था। अब चूंकि भारत यहां जीत गया है, तो भारतीय टीम ग्रुप ए का अपना आखिरी मुकाबला जीतने में सफल रही है। छह मैचेज में से सॉरी पांच मैचेस में से तीन हमने जीते हैं और दो सॉरी दो हमने जीते और तीन हम हार गए थे। लेकिन अब हमारी क्वार्टर फाइनल की उम्मीदें बरकरार है, क्योंकि हमारे छह अंक हो चुके हैं और वर्तमान में हम चौथे स्थान पर हैं। तो अगर अगले मैच में, जो कि ब्रिटेन और आयरलैंड के बीच होता है, और ब्रिटेन यदि आयरलैंड को हरा देता है तो भारत यहाँ पर क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई भी कर जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो महिला hockey टीम के पास भी इस बार के लिए एक पदक पक्का करने का अपने पास सुनहरा मौका होगा, क्योंकि क्वार्टर फाइनल जीतने के बाद ये टीमें सेमीफाइनल में पहुंच जाएगी और वहां पर भारत जो है पदक के लिए अपनी दावेदारी प्रस्तुत कर सकता है। तो देखिए दोस्तों, बहुत बेहतरीन प्रदर्शन यहाँ पर महिलाओं ने किया। वाकई में काबिल तारीफ इनका प्रदर्शन था कि इतने मैच हारने के बावजूद इन्होंने वापसी की, वो भी जबरदस्त वापसी। तो उम्मीद करते हैं हमारी महिला टीम इसी तरह से आगे बढ़े। हालांकि आज का दिन इतना अच्छा नहीं रहा और जो है जैसे कि बात करें अगर तीरंदाजी की, तो अतानु दास उसमें हार करके बाहर हो गए। इसी तरह से सुबह अमित पंघाल का मुकाबला था, पहला राउंड उन्होंने चार एक से जीता, लेकिन उसके बाद वे टिक नहीं पाए सिल्वर मेडलिस्ट के सामने, जो कि ओलंपिक के पूर्व रहे खिलाड़ी। तो कहीं ना कहीं एशिया का जो उन्होंने जकार्ता में गोल्ड मेडल जीता वो उसको बदल नहीं पाए, लेकिन उम्मीद करते हैं बाकी हमारे खिलाड़ी ये कारनामे जरूर करेंगे। तो बने रहिए इसी तरह हमारे साथ और देखते रहिए सभी वीडियोस। Thank you.